Welcome back to bindaslifestyle. चलिए और आज बनाते हैं हम shalgam fry. shalgam यानी कि टर्निप जो winter में ही होता है और बहुत ही टेस्टी लगता है। आप इसे तरह तरह के व्यंजन इससे बना सकते हैं। तो आज हम सिर्फ इसको फ्राई बनाएंगे जो फटाफट से बन जाएगा। तो चलिए दिखाती हूँ मैं आपको टर्निप। ये इस तरह का कुछ होता है और ये हाफ पर्पल और हाफ वाइट होता है। और जब आप इसे पील कर लेंगे ना तो अंदर से इसके फ्लैशेज पूरे वाइट होंगे। आप इसके सलाद बनाइए, कच्चा भी खा सकते हैं, अच्छा लगता है, या फिर फ्राई बनाइए, तरह तरह के इसके व्यंजन बनाइए जो आपको पसंद आए। सब्जी भी बनती है, अच्छी बनती है। तो इस तरह से ये हमारे winter के ज़रूरतों को पूरा करता है और हमारे बॉडी को वार्म रखता है। तो चलिए, और अब छील चुके हैं, मैंने पील कर लिया है और अब मैं इसको स्लाइसेस कर लूँगी। ये इस तरह से देखिए मैंने स्लाइसेस कर लिया। और इस बीच आप मेरे चैनल पर आ जाइए और आकर के उसे Subscribe कर लीजिए बेल बटन के साथ, ताकि मैं जो भी डालूँ आपको तुरंत मिल सके recipes. और LIKE और Subscribe भी कीजिए। चलिए एक पैन को मैंने रख लिया है गैस ओवन पर और उसमें मैंने एक बड़ा चम्मच तेल डाला है। अब तेल थोड़ा गर्म हो जाता है तो मैं इसमें half tea spoon के करीब मेथी दाना डालती हूँ और एक हरी मिर्च को इस तरह से हाफ हाफ काट करके इसमें डाल दिया है। हरी मिर्च की मात्रा आप अपने हिसाब से बढ़ा घटा सकती हैं। फिर मैंने जो shalgam को फ्राई स्लाइस किया है उसे ले लूँगी और उसमें इसको डाल दूँगी। और अब मैं इसमें ऐड करूँगी नमक। बहुत ही फटाफट से बन जाएगा। और नमक डालने के बाद इसमें हल्दी मैं डालूँगी। हल्दी पाउडर मैंने डाल लिया। नमक अपने स्वाद के अनुसार डालिए और हल्दी पाउडर डालिए आप करीब half tea spoon के करीब। और बस इसे आप मिक्स कर लीजिए और मिक्स करके ढक करके पकने के लिए छोड़ दीजिए। इसमें पानी डालने की ज़रूरत नहीं है। वो जो नमक का पानी है उससे ये बहुत ही अच्छी तरह से सॉफ्ट हो जाएगा, पक जाएगा, फटाफट से बन जाएगा। गरम-गरम सर्व कीजिए, रोटी चावल के साथ खाइए, बहुत ही अच्छा लगता है। तो चलिए इसे इसके साथ ही मैं इसमें डालूंगी सोया पत्ता, dill leaves जिसको बोलते हैं। इसको डालने से इसका टेस्ट काफ़ी हद तक बढ़ जाता है और सोया पत्ता इसके टेस्ट को बढ़ा देता है। तो इस तरह से छोटे-छोटे टुकड़ों में काट कर मैं सोया पत्ता को इसमें डाल दूंगी। सोया पत्ता को सोया साग, dill leaf इस तरह से बोलते हैं। आपके यहाँ क्या बोलते हैं ज़रूर हमें बताइएगा। तो इस तरह से इसे मिक्स कर दूंगी और मिक्स करने के बाद मैं इसे ढक दूंगी।
और ये देखिए करीब चार मिनट बाद मैं जब मैंने इसे खोला तो ये काफ़ी सॉफ्ट हो चुका है। और ये देखिए अब इसे मैं करीब दो मिनट तक भून लूँगी और भूनने के बाद इसे मैं एक प्लेट में निकाल लूँगी। तो देखिए हो गया ना फटाफट से तैयार तैयार हो गया है। अब आप इसे सर्व कीजिए। सभी आपको बहुत अच्छी रेसिपी बनाई है आपने, ये ज़रूर ही बोलेंगे। तो चलिए मिलती हूँ फिर मैं एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए आप स्वस्थ रहिए, खुश रहिए। चलिए मिलती हूँ। Bye bye friend.